Hey guys, hi, welcome back to my channel, मैं हूँ SHINY, आज के वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाले हूँ, female hygiene के उपर, मैंने already 3 वीडियोज शेयर किया है female hygiene related, अगर आप उन वीडियोज को चेक करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, actually इस तरीकी का वीडियोज मैं बनाना support क और मैं चाहते हूँ मेरे चानल के जरिये में आप सब को educate कर पाऊ female hygiene के उपर, तो इसी वज़े से मैं इन वीडियोज को आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, intimate areas के hair removal के बारे में, जो कि काफी जादा interesting topic है, और हर लड़की च किया है and don't forget to subscribe to my channel, तो सबसे जो main question है, हमारे सभी के मन में आते हैं, हम उस areas पर किस तरीकी से hair को remove कर सकते हैं, क्योंकि there are lot of processes, जैसे की razers है, hair removal, crems होगे, बहुत सारे ऐसे high end processes भी है, जो expensive होते हैं, जैसे की laser hair removal, waxings and all, लेकिन जो सबसे जादा effective way है, और जो सबसे जादा painless एक process है, और safe भी है, वो है hair removal crems को इस्तमाल करना, आपको एक ऐसे तरीके का cream इस्तमाल करना चाहिए, जिसके अंदर किसी भी तरीके का harsh and harmful chemicals ना हो, जो उन areas को irritate ना करें, जैसे की मैंने already मेरे videos में बताया है, कि intimate areas पर pH, जो है pH level थोड़ा सा अ होता है हमारे बागी body areas से, तो आपको इस तरीके का एक cream इस्तमाल करना है, जो आपके उस area का pH है, उसे maintain करें, तो मैंने शाय किया है, यह Evertain cream hair remover bikini line, मतलब यह सिर्फ और सिर्फ intimate areas के लिए ही बना है, यह sensitive और बिलकुल mild है, और sensitive skin के लिए perfect है, तो down there वो area काफी जादा sensitive ह है, अगर आप अपने body पर जिस cream को इस्तमाल कर रहे है, hair removal cream को, वही अगर आप उस area पर इस्तमाल करेंगे, तो irritation, inflammation, rash हो सकती है, और trust me, जब हम कुछ face पर apply करते हैं, अपने body पर apply करते हैं, और rashes बगेरा breakouts होते हैं, तो उसे ठीक करना काफी जादा आसान है, अगर आपकी intimate areas पर कुछ भी inflammation या rash हो जाते हैं, तो उसे ठीक करना बहुरत ही जादा मुश्किल है, आपको medical help के बगेर आप ठीक नहीं कर पाते हैं, तो हमेशा आपको यह ध्यान में देना है, कि आप उन areas पर जो भी कुछ इस्तमाल करें, आपको यह ध्यान में देना है, कि आप ingredients को आता है, the first variant is silky, जिसके अंदर cranberry and cucumber है, second is radiance, जिसके अंदर charcoal, kojic acid and vitamin C है, and third variant is natural, जिसके अंदर chamomile extract है, तो they have come up with two new variants, क्योंकि already एक variant, जो यह natural variant है, यह already था, मैंने काफी बार नाइका में देखा है, लेकिन they have recently launched two new variants of this bikini line hair removal cream, जो की अलग-अग skin type के लिए, अलग-अग skin issues के लिए, और specifically बनाया गया है, let me first talk about the natural variant, जिसके अंदर chamomile extract है, the best party's की ever team के, जो भी सारे bikini line hair removal cream है, उसके अंदर किसी भी तरीके का ऐसे harsh fragrance नहीं है, बहुत से ऐसे hair removal cream है, जिसके अंदर इतने बुरे smell होते है, कि मैं उसे लगाना ही नहीं नहीं पाती, मतलब इतने जा जोड़ता है, अगर आप रिजर इस्तिमाल करते हैं, तो रिजर बंस हो सकते हैं, लेकिन इसको इस्तिमाल करते हैं, कोई बंस या राश नहीं होता है, कोई cuts, burns, कुछ भी क्रेट नहीं करता है, in fact, इस skin को डापन नहीं करता है, और ये sensitive skin के के ये specially बना हुआ है, आपके intimate area's जो skin है, उसके लिए specially ये बना हुआ है, तो बहुत ही जादा effective होगा, and the best part is, this is really affordable, sirf 149 रुपीज में आपको ये इतना बड़ा 250 ग्राम का tube मिल रहा है, that also आप इसे discounted price में और भी जादा affordable rate में परुचेस कर सकते हैं, अब बात करते हैं, कि आपको इसे इस्तिमाल कैसे करन First, आपको इसको sufficient quantity में लेना है, इसके साथ एक spatula भी आता है, which is really mild, बिल्कुल भी harsh या कुछ ऐसे प्लास्टिक से वो नहीं बना है, तो आपको इसके स्किन में इरिटेशन करेगा, तो आपको उस क्रेम को उसस्पेचुला के पीछे के पोर्शन में लेना है, और फिर अपला अपको इसके स्किन में लिगा भी एक का पीछुला से, उसे वोश कर सकते है या फिर आप चाहते है तो आप कोई कॉटन का रुमाल है या फिर टावल से आप उन अरिया को ऊप्र या उससे रिम में कर लीज़ें, जेस्ट वाइब कर लीजें, तो इसे ही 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 हीऑ रमुवल प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, बहुत कम टाइम लगेंगे यह जो नाश्रल वेरियंट है इसके अंदर कैमुमाइल एक्स्ट्राक्ट है, जो कि सूधिं के लिए काफे अच्छा है काम करता है आपके स्किन को और स्किन डाकनिंग बिल्कुल भी नहीं करता है, अहलका सा रेडियंट छोड़ता है स्किन में और यह जो न्यू वेरियंट है, जिसमें से एक है रेडियंट, जिसके अंदर चारकोल, कोजिक आसिड है, विटामिन C है, तो यह जो इंग्विडियंस है, इस इंग्विडियंस आर रीली रीली बेनिफिशियल क्योंकि यह रेडियंस के लिए काफी अच्छा है आप इसे सिर्फ और सिर्फ इंटिमिट एरिया पर ही नहीं, बिकिनी लाइन पर ही नहीं, आप अपने अंडर आम्स पर भी इस तरीकी का यह जो क्रीम से सिस्तमाल कर सकते हैं In fact, honestly speaking, मैं अपने हैंस और लेक्स पर और अपने जहां पर मुझे हैर रोल प्रोसेस चाहिए, मैं इस क्रीम्स को ही इस्तमाल करती हूँ, क्योंकि मेरी स्किन बहुत ही जादा सेंसिटिव है मैं कुछ भी दूसरा प्रोसेस अप्लाइ करती हूँ, तो मेरे स्किन पर बंस आ जाते हैं, इंफ्लमेशन हो जाती है, रैशेस आ जाते हैं जो हमारे skin cells को healthy रखता है, as well as इसके अंदर charcoal extract है, जो skin को detoxify करता है koji acid एक natural skin brightening agent है, कोई harsh smell नहीं है इसके अंदर, जिसके वज़े से आपकी skin काफिर जादा healthy रहती है at the same time gently ये skin को clean भी करता है, कोई irritation, itchiness या burning sensation ये बिलकुल भी नहीं देता है और next variant है, that is the silky variant, जिसके अंदर cranberry and cucumber extract है these hair removal cremes are specially designed for intimate skin areas, जैसे bikini line, underarms and ये जो silky variant है, इसके अंदर pure extracts of cranberry, cucumber है, जो कि soothe करता है skin को, soft बनाता है और एक pleasant feel देता है so overall in cremes को इस्तमाल करके मुझे तो काफी अच्छा लगा, काफी effective है and chemical भड़े products इस्तमाल करने से अच्छा है आप इस तरीके का product इस्तमाल करे क्यूंकि काफी affordable rate में भी आपको मिल जहे है there are a lot of variants as well now so जो भी purchasing links है, वो मैंने description box पर प्रवाइट किया है make sure you check my description box and yeah, that's it for today's video I hope this video आप सब को अच्छा लगा, किसी भी तरीके का अगर query है मन में तो आप मीचे कमेंट करके बताएए मैं आपके हर कमेंट कर रिपलाई करती हूँ वीडियो पसंद आएथ वीडियो को लाइक किजिए, शूर किजिए and don't forget to subscribe to my channel bye guys